तो आज हम बनाएंगे रेस्टोरान स्टाइल पालक बनी रोडूस के साथ यह तानुदरी रोटी मिल जाए तो कहना ही किया तो चलिए शुरू करते हैं तो यहाँ पे मैंने लिया है पालक मेरे कीचन गार्डन से मैंने यहाँ पर इसको तोड़ा और यहाँ पर हम इसको बनाएंगे तो यह और ज्यादा टीस्की बनेगा क्योंकि फ्रेश होता है तो इसकी बात या लगोती है तो हमें करना कुछ नहीं है सिर्क बॉइलिंग वाटर में हमें इसको डालना है और विदिन 8-10 सेकंड हमें इसको होट वाटर में से निकाल देना है हमें ज्यादा नहीं रखना है अब भी हम इसको निकाल देंगे 8-10 सेक यह जाला है आप चाहो तो की भी यूज कर सकते हो जैसे गरम हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो बड़े साइस के प्यास में ने फाइनली चॉप कर दिया हमें पीसना नहीं हम पीसेंगे दो ग्रेवी जैसा हो जाएगा हमें टेक्श्चर वाली सब्जी चाहिए दर देंगे अब हम इसको ठक के मीडियम फ्लेम पे हम इसको एक से डेड मिन तक होने देंगे तब तक हम पालक पीस लेते हैं आप यह पालक अच्छे से ठंडी हो गए है तो अब हम इसको दो बैच्चे में पीस लेंगे वरना कई बर हम एक साथ डाल देगे तो वह सीथा मुह पर लग जाएगा तो इसका ध्यान रखना है तो अभी हम इसको देख सकते हो मैंने कैसा पीसा है इसे थोड़ा हमें दर्दरा रखना है हमें 2-3 सिकंड के लिए पीसना है बंद करना है सब एक साथ हमें नहीं पीसना है तो इस तरह से आपको ऐसा टेक्शिर मिल जाएगा तो यहां पर मैंने दोनों बैचिस में करके गड़ी कर लिया है अभी यहां पर यहां पर प्यास हरी मेरिच अध्रक और लाइस्टून का यह अच्छे से उख हो गया है तो अभी हम इस पर मसाले करेंगे तो मैंने यहां पर देड चमबच डाला है धनिया पावडर सोल्ट अधा चमच डालेंगे लाल मेर्च पावडर और डालेंगे 1-4 टीसपुन लाल मेर्च ठोड़ा कमी डालना तभी इसका कलर मेंटेन हो गा अधर्वाइस यह कलर मजा ने आएगा थोड़ा डल हो जाएगा हर हरा नहीं दिखेगा और थोड़ा पानी डालेंगे तो मसाले जल हम इसको ढग देंगे और दो से तीन मिलिट तक लो फ्लेम पर हमें इसको कुग करना है तब तक मैंने घर की फ्रेश मलाए लिए है दो चमज हम इसको फेट लेंगे आप चो पैकेट आता है रेडिमेंट हम उसको भी दे सकते हैं और मुल्क आता है और यहां पर पनीर भी हम इ सबजी में तो अभी यहां पर मैंने यह भी ग्रेट कर लिया है तो यहां पर देख सिते हो एक ओए हैं अभी हम इसको एक बार चला लेंगे एंदेन हम अपने कंसिस्टेंसों से काल किसी को है कि इस चैशा पसंद दो आप इसमें डाल देंगा मैंने यहां पर से मैं रख तो रीच लगता है और खाने में भी मजा आता है तो अभी हम इसको खुला ही छोड़ के हमें इसको पगाना है धकना नहीं तो भी हमने यहां पे जो पनीर काटके रखा था वह और ग्रेट किया हुआ दोलों डाल देंगे और डाल देंगे हाफ टी स्पून गरम मसा अच्छे से मिक्स करके फ्लैम ओफ कर देंगे ज्यादा पकाएंगे तो पानीर चुए हो जाएगा तो फ्लैम ओफ करने के बाद हमने इसमें डाला है नीमू का जूस अप्शनल आप चाहो तो मट लालना तो यहां पर मैंने इसको सर्व कर दिया है मै एक दम रेस्टोरन स्टाइल तो उसके साथ मेरे यहां पर कंदूरी रोटी भी बनाएए यह कंप्लेटली गें होगी है मैदाती नहीं है तब तक बनाते रहें खिला तेरे खुश रहें मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में बाई बाई फ्रेंड